आदमी मंत्री को ऑटोमेटिक बुलेट कार का परिचय देता है। और भले ही ये कार दिखने में आम हो, लेकिन इसको मिसाइल भी कुछ नहीं कर सकते। और इस कार में सुरक्षा के लिए आठ एयरबैग है। और आदमी ने मंत्री को इतिहास में सबसे सुरक्षा कार होने का दावा किया और फिर हाथ कार के ऊपर मारा तो एयरबैग खुल के आए। और वो इतने टाइट थे कि जैसे मंत्री का आदमी बेहोश हो और फिर मंत्री को लगने लगा कि ये वाकई ही सबसे सुरक्षा कार है। फिर ट्राई करने के लिए निकल पड़े। लेकिन अचानक कुछ आतंकवादियों ने इनका रास्ता रोक कार पर गोलियाँ बरसाने लगे। लेकिन कार को गोलियाँ कोई असर नहीं कर रही थी। तो फिर उन्होंने कार के ही ऊपर मिसाइल छोड़ा। लेकिन उससे भी कार को कुछ नहीं हुआ। फिर पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया। और असल में वो आतंकवादी इसके आदमी थे और वो सब कुछ नकली थे। गोलियाँ मिसाइल। क्योंकि इन्हें मंत्री को यकीन दिलाना था कि वो सच में सबसे सुरक्षा कार और आखिरकार फिर मंत्री ने वो कार ले लेकिन ये एक चाल थी मंत्री को किडनैप करने के लिए। फिर जब एक दिन मंत्री बिना चिंता के उस गाड़ी में जा रहा था फिर जैसे ही गाड़ी दो ट्रकों के बीच से गुजर रही तो आगे एक ट्रक ने आगे का रास्ता बंद कर लिया और पीछे का रास्ता भी ब्लॉक कर दिया। उसके बाद गैंगस्टर ने लोहे का पंजा उस गाड़ी के छत पर फेंका और फिर जैसे ही खींचा तो कार की छत भी उसके साथ ऊपर आ गई। और आदमी ने तो छत के बारे में ना बोला था और ना छत की गारंटी दी तो कार के छत के कारण मंत्री उनके कब्जे में आ जाता है।
इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता।